स्वाध्या यह पारम्टावा डॉक्टर बाबा साहिब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटी माँ चैतन्य स्टूडिने मध्यम थी आजे गुजराती भाषानी अंदर समाविष्टा एक एकम नुँ आजे आपने एध्यन करीशू जुनु पीयर गर ए बर्वंतराय का ठाकुर नी एक जानीती कवीता शे एनी आजे आपने विगत्वार चर्चा करीए सव प्रथम आ कावे ना उद्देशो जोईये तो आ कवीता ना भ्यास द्वाराता में गुजराती पध्यसाहित्यमानी स्वनेट कवीता नो परिचे करी शक्षो आव प्रांत साव सामन्य यूती ना जीवन नी वादपण केवी सरस्रीते आलेखी शकाए ते समझी शक्षो गुजराती मा प्रकुती प्रणय सीवाई नी गटना पण कवीता नो विशे बनी शक्षे ए समझी शक्षो आनी साथे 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 साधी भाषा द्वारा पण उत्तम काव्य सिद्ध थाई शक्षे ते समझाशे आव प्रांत मान्वी पोतानू बाढ़ पण क्यारे भुली शक्तो न थी ते तमने समझाशे कवीताना मध्यम थी सामन्य विशे पण कवी प्रती भाद्वारा असामन्य केवी रिते बनी शक्षे ते तमने समझाशे अहीं नाईकाना कवी रदैनी समिदना अनुबवी शक्षे आव प्रांत जिवननी महत्वनी गट्नावनू समरण केवी भाव यात्रा करावी शक्षे ते तमने समझाशे आ काव्यमा प्रस्तावना स्वरूपे जे विग्यात रजू थाई शे तेनी हवे आपने वाद करी शू जूनू पी एर गर आ सोनेट बरवन्तराय का ठाकर नू उत्तम काव्य शे बरवन्तराय ठाकर गुजराती साहित्यना पंडित युगना कवी छे तेमनी गुजराती काव्य साहित्यनी केट्रीक चिरन जिवी सोनेट रचनाओ मा आ काव्य नू एक निश्चित स्थान छे तेमनी आ कवीतामा सिधा औने सादा शब्दों मा भावा बीवेक्ती सुन्दर रीते थाई छे बरवन्तराय ठाकोर अर्थगन कवीताना हिमाईती रहा हाता अर्थभी हिन औने मात्र लागणी वेडाने प्रगट करती कवीताने तेवो पोचट अने आसुसारती कविता कहता हता आगडवाद करिये तो सोनेटनू कावे स्वरूप मूर्तो इटालीनू छे पण ए अंग्रेजी सोनेट मार्फत आपना गुजराती साहित्यमा पणाव्विव साथे साथे गुजराती पध्यसाहित्यमा सव प्रथम सोनेट रचना आपनार कवी बहक ठाकोरज छे प्रथम सोनेट कवी तरीके गुजराती साहित्यमा बहक ठाकरनू मान औने आगुस्थान छे जुनू पीयर गर काव्व्य ए तेमनी एक मनोहर सोनेट कृती छे गुजराती साहित्यना आभुशन रूप आ कृती आप सवनेपन गम्शेज आक आव्व्यमा कवी बहक ठाकोरे सास्रेथी पीयर ना गरे आवेली एक मुग्द यूती ना मनोभावोनू आलेखन कर्यू छे जुना संस्मरणों थी गेराईली ये यूती आपनने पोतिकी लागे छे मानवरदैना व्यक्तिगत बावोने एक उत्तम कवी केवा समस्टिगत अनुबवना ब्रुहद परिमाणमा मुखी दे छे तेनु उत्तम उदाहरन आ कवी ता छे आ क्रूती जुनू पीर गर सोनेट बक ठाकोर नू खुबज ख्यात अने लोकप्रिया छे तेनी अवे आपने चर्चा करिये तो बेठी खाटे फरी वड़ी बदे मेडियो ओरडा मा कावेनो आरम उत्तम छे देठा हेते स्मृती पड बद उकले आ परूड़ आगण कवी कहे छे माडी मीठी स्मीत मदूर ने भव्य मूर्ती पिता जी दादी वाकी रसीक करती गोष्टी थी बार राजी सुनो स्थानो सजीवन थयो साम्बढू कंठ जूना आचारो कई विविद ढबना नेत्र ठारे सहुना बांडू नाहनो शिशू समयनो खट मिठो स्वबतियो ज्यात्य आवी वै बदली संताप जाने पडियो तोए ए सव स्मृती छबी वीशे व्यापी ले चक्षू घेरी नाहनी मोटी बहुरूपी थती एक मूर्ती अनेरी चोरी थी आदिवस सुधी मा एवी जामी कले जे के कोमारे पंड मुझ सड़े बार वेशे सहे जे बेसी खाटे पियर गरम जिन्दगी जोई सारी त्यारे जानी अनहद गती ना थमाहरा तमारी हवे आपणे समग्रकृती नो सारांश जोईशू कवी बडवंतराय कठाकोर अर्वाचीन गुजराती साहित्यना आरंबकार ना पंडित यूगना एक सुप्रतिश्टित कवी छे आ जुनू पियर गर एवनू चिरंजीव सोनेट छे गुजराती पद्यसाहित्यमा आ सोनेट नो आगू स्थान छे छंदना हिमाईती एवा आ कविये मंदा करांता छंदमा आ काव्यानी रचना करी छे दिकरी बे घर नी आवरू कहवाई छे दिकरी सासरे जाए पचीपण एना मनमा पोताना पियर नी स्मृती एवी ने एवी अकबंद रहती होई छे सासरे थी पियर मा औने पियर ना गर्म आवेली दिकरी ने तेना बार्पण नी पूर्व जिवन नी स्मृती विंटडाई वरती होई छे काव्वेना आरंभ माज कवी ये तरपदी बाश्यामा कहुँ छे बेठी खाटे फड़ी वड़ी बदे मेडियो ओर्डामा दिकरी गर्म प्रवेशे अने हिंचका पर बेठी छे पण तेनी नजर गर्नी बदी मेडियो पर ओर्डामा फरी वड़े छे अने स्मृती वन पड़ आप उकेलाता जाई छे कवी ये अहीं मदूर स्मृती नू एना हेत थी जूनी यादो उब्राई छे तेनू सुन्दर आलेखन करियु छे काव्यानी नाईकाने सव प्रथम तो वाच्छल्य सबर एटले के स्ने सबर मिठी मातानी मुर्ती दिखाई छे जयनू स्मीत मदूरू छे पिताजीनी मुर्ती भव्य छे पिताजीना व्यक्तित्वनी एक चोकस प्रकारनी आभा दिकरीना मन उपर अंकाई छे गरना दादीमा उम्बरना कारने वांका वड़ी गएलो तेने दिखाई छे पन ए दादीमा बाड़कोने बहु प्रिय छे तेम रसीक नी गोष्टी थी दादी बाड़कोने राजी राजी करे शे गरना दरेक खुणामा जुदा जुदा स्थानो पर नी अनेक गटनावो आ मुगदाने एलेक काव्य नाईकाने याद आवे शे दरेक स्थानो जाने के सजीवन थता जाए शे जुना अवाजो नाईकाने संब्ड़ा died शे आ बदी शम्रूतियो नाईकाने विन्टडाई वड़े शे जुदा आचारो सवनी आँखोने ठाड़े शे बारपनना खट मीठा एट्ले के एनी सोब्तियो एना साथियो एना संगातियो तेना नाना नाना भाई बेनो ते पन तेने याद आवेशे हजु तो भाई बेनो ने याद करेशे त्यां तो आ उम्मरे बदलाएली उम्मर वाडी पड़ियो संताएली नजरे पड़ेशे स्मृतियोंनी छबी नाईकानी आखोमा व्यापी जाएशे अने नानी मोटी बहुरूपी जेवी एक अनेरी मुर्ती तेनी सामे देखाया करेशे नाई का बेसी खाटे पीर गर्म जिन्दगी जोई सारी त्यारे जानी अनहद गती ना थमारा तमारी आ छिल्ली बे पंक्तियों मा कवी कहे छे के पीर मा आवेली खाट पर बेसेली नाई का नी नजर सामे थी बहुज थोड़ा समय मा एक आखी जिन्गी पसार थाई जाये छे त्यारे तेने नाथ नी अनहद गती जानी नाथ माहरा तमारी एटले एवो कही ने नाथ कोण तेवो प्रश्ण उबोथाई छे आ नाथ इटले कोण परमात्मा के पती नाई का पोताना बारपणना समगर जिवन नी याद द्वारा जाने के पतीना जिवन नी अनहद गती जानी शक्के छे समझी शक्के छे आगणवाद करिये तो बेठी खाटे थी शरू थता आ सोनेट कावे नी पूर्णा होती बेसी खाटे एवी पंगती द्वारा थाई छे अहीं बेठी अने बेसी वच्चे आखा सोनेट नू हार्द समायू छे अवे आपने आखावे नू क्रियात्मक सगन अज्ध्यन करिये गुजराती साहित्यमा सोनेट नू स्वरूप एनी पंगती ओथी ओडखाई छे सोनेट नू स्वरूप जे छे ए चवद पंगती नू कावे छे एमा न ओची न वदारे चवद पंगती त्यानू मुर्बूत अने निश्चित करतू एक लक्षन छे जे सर्व सिक्रूत बनी जे सोनेट माँ चार चार लिटी ना त्रण भाग अने छेलो भाग बे लिटी नो होई छे आगण बात करिये तो आ सोनेट कावे नो विगतवार अभ्यास तमारा माटे खुबज उपियोगी छे कावे ने आ रिते चार भाग मौवेंची शकाई छे सोनेट माँ आलेखायलो महत्वनो विचार सगन होई अने त्यानू वस्तू चिंतन सबर होई त्यारे सोनेट नों सोरूप आपनने संपोन रिते समझाई छे मंदा करांता चंद माँ रचायला आ सोनेट ना आरंभ माँ मुगदा यूरती सासरी थी पीर आवी छे पीर माँ जे गर साथे तेना बारपण ना अनेक संस्मरणों जोडायला छे ते गर ने जोताज नाई का आनंदी थाई ने खाट पर ब्यासे छे एट्टू ज नहीं हिंचका पर ब्यासी अने मुगदा नी नजर प्रेम थी हेत थी समगर गर माँ फड़ी वड़े छे ओरडा नी मेडी नानी नानी वस्तूओ तेनी पोता नी छे ते जोताज नाई का पोता ना भुतकार नी स्मुरुतियों पड आपो आप उकेलती जाए छे अहीं आपना लोक गीत मां कहिवायू छे तेम पग तो नहतो तक तो धरती पर जे गर मापोते उछड कूद दोरा दोडी करती हती त्या अत्यारे नाई का सांती थी बीठी छे परन्तु संस्मरणों तो हैयामा उछडेज छे इटलेज कवी कह छे के माडी मिठी स्मीत मदूर निभव्यमूर्ती पिता जी दादी वांकीर सिक करती गोष्टी थी बार राजी अहीं आ सव प्रथम स्वबावी कृतेज नाई काने मिठी अने मदूरी एवी वाद्चल्य बड़ी ममता मई पोतानी मातानू एटले के जननी नूश्मरण थाई जे ना थकी पोतानू अस्तित्व छे ए मातानों स्ने तो केवी रिते बुलाए दिक्री माटे पिता पण आदर्श हो है छे तेनी भव्य मूर्ती दिक्री ने याद आवे छे माता पितानी साथे साथे गरमा दादी मा होई छे तेमनी पण याद आवी जाए छे उम्मरना कारणे व्रुद्धावस्थाना कारणे कम्मर थी वाका वड़ी गएला दादी अने ए दादी मानी सगोष्टी थी बाड़को राजी राजी थाई जाए छे ते पन तेने याद आवे छे दीकरी सासरे चाली जाए पचिक गरना स्थानो तेनी गेर हाजरी मा सुना पड़ी गाए होई छे परन्तो आजे फरिती ये सुना स्थानो मुगदानी हाजरी तेने सजीवन बनावे छे जुना जुना अवाजो तेने संबड़ाई छे तेनी स्मृती रूपे तेना काण मां बदा अवाजो पड़गाई छे जुदा जुदा आचारो तेना काण ने स्पर्शे छे आँखने ठाड़े छे नानाना भाई बेनो माटे बांडू नहनो एवो शब्द प्रयोग करी कविये बहुज असर कारक एवी कावे रचना गड़ी छे नानाना भाणू ओ तेना बारपण ना एलेके बारवई ना साथियो छे जेनी साथे नाई का अनेक खाटा मिठा संस्मरणो संकणाईला छे ए नाई का ने याद आवे छे त्यारे तेनी साथे साथे बारपण मा प्रिय पोताने लागती एवी परी पन तेने देखाई छे परंतु आ उम्मरे पोतानी साथे साथे ए परियो नी उम्मर पन बदलाई गई छे तेथी जाने के परियो संताई गई छे इटले ज़ कहे छे के तो ए ए साउस्मृती छबी वीशे व्यापीले चक्षू गेरी नाहनी मोटी बहुरुपी थती एक मुर्ती अनेरी अहीं चौरी थी आ दिवस सुधी एवी जामी कले जे कवी ये अहिया आगण कहिँ छे के कौमारे पण मुझ सरे बाढ़ वेशे सहे जे लगन समय चौरी ना चार फेरा फर्या त्यार थी शरू करी ने आजना दिवस सुधी नाही काना हैया मा जामी गएली स्मृतियो सर वड़े चे तो ताना कौमारियाना समय मा जे बाढ़ वेशे सहजरी ते सर्तो जाए चे बारपण थी कौमारिय सुधी नी सफर यलेके नाही काना जीवन नी सफर विवीद प्रसंगों साथे आजे सासरी थी पियराविली दिक्री नी नजर सामी थी पसार थाई चे बारपण ना ए प्रसंगों नी स्मुरूती आ मुगदाना रदयम अकबंद सच्वाईली होई चे अहीं आखी स्मरण मंजूसा खोली ने बैठेली आ यूती नी याद तेने भुतकार ना समय मा पहुचाड़ी दे चे नाई का फरीथी तेनु बारपण जाने के पाचू मड़े चे ते वो अनुभव करे चे सोनेट नी छिल्ली बेपंग्तियों मा आपनी जोईये तो एक अलग प्रकार नू परिवर्तन आवे चे कवी ये लख्यू छे के बेसी खाटे पियर गर्मा जिंदगी जोई सारी त्यारे जानी अन्हद गती ना थमाहरा तमारी काव्यानी नाई का एलेके मुगदा खाट पर बेठी छे तेना माटे कवी ये शब्द प्रयोग अहिया कर्यों छे खाट पर बेसी ने बहु थोड़ा समय माज समग्र जिंगी तेने देखाए छे आवी तेलो समय बुली शकाए तेम न थी एम कई शकाए के जीवाईलू जीवन आई यू ती आजे फरी थी जाने के जीवी गई शे तेने गमती क्षणों के जेने तेने रदयमों जाडवी ने एटले के साच्वी नी मुकी हती ते खशणों ते फरी थी जीवे शे त्यारे नाई का कुद्रतनी अकर गती ने जानी गई शे समझी शकी शे अनहद गती जाने शे परन्तु त्या नाथ माहरा तमारी ए शब्द द्वारा बन्ने अर्थने सार्थक करे शे वितिला जीवन नी क्षणों द्वारा कविये वर्तमान अनी भविशना समय ने नाई का समझी शके शे जानी शके शे एक अदाच पोता ना पती तरफ ना स्नेह थी प्रेम थी बग कठाकोर नू एक अन्या काव्या एटले के वदामनी सोनेट पन उत्तम सोनेट शे तेमा प कविये नारी जीवन नी एक महत्वनी गट्नाने केंद्रमा राखी ने स्त्री अने पुरूष ना मदूर दामपंत्य स्नेह नू मन भर आलेखन करी जे आ स्वानेट मा प्रथम प्रसूती वखते पित्रु गुरुहे गएली नारी नी एक आगवार रदैनी लागनियों ने क आचा आपी छे हवे आपने वस्तुलक्षिक कसोटी नी केट्लिक वाद करिये जैना द्वारा तमारी प्रगते चकाशी शकाए छे सव प्रथम नीचे ना प्रश्णों ना उत्तर आपो प्रश्ण एक आ सोनेट काव्यम कोना जीवन नी वात करवामा आवी छे बे आ काव्यनी रचना कया छंदमा करवामा आवी छे प्रश्ण नंबर त्रण काव्यना शिर्षक नी यथार्थता समझाओ प्रश्ण नंबर चार आ काव्यनो प्रकार कयो छे प्रश्ण नंबर पांच काव्यनी नाईका क्या बेठी छे नाईकाना केवा समेदनो अहिया अनुभवे छे प्रश्ण नंबर चार नाईका माटे नाना भाईबेनो शू हता प्रश्ण नंबर साथ कवी ये नाईकाना परिवार जनोंनो वर्णन कया शब्दों मा करिए प्रश्ण नंबर आट काव्यनी नाईका क्यों समेदन अनुभवे छे प्रश्ण नंबर नव काव्यनी नाईका क्या आवी छे अने शा माटे आवी छे प्रश्ण नंबर दस काव्यनी अन्तीम पंतीम कया शब्दना बे अर्थ थाया छे आ कया कया अर्थ थाया चे ते तमारे जनावानू चे आगण वात करिए तो नीचे ना वाक्यों साचा छे के खोटा ते आपेला खाना मा खरा अने खोटा नी निशानी करी ने तमारे समझावानू चे एमा प्रश्ण नंबर एक, स्वनेट काव्यानों मुख्यरा सवीर छे प्रश्ण नंबर बे, काव्यामों नाईकाना मनो भावो व्यक्त थाया छे प्रश्ण नंबर त्रण, आ काव्यानों स्वरूप खंड काव्यानू छे परष्ण नम्बर चार, आ काव्यमा नायक अनिनाईकाना मिलन प्रसंगनू वर्णन छे। परष्ण नम्बर पांच नायीकानी मातानू स्मीत मधुर छे। प्रश्ण नंबर छा, सोनेट नी नाई का हिंच का परबेठी जे, हवे आगरवाद करिये, तो निचेना वाक्यों माटे साचो विकल्प पसंद करी अने तेना उत्तर तमारे आप पानों छे, प्रश्ण नंबर एक, जुनू पीर गर काव्य सोनेट छे, कारण के विकल्प एक एमा अख्यानना लक्षणों छे, विकल्प नंबर बे, एमा चाउद लेटी छे, विकल्प नंबर त्रण, एमा प्रकृति वर्णन छे, प्रश्ण नंबर बे, आका अव्यमा नाई का पीर ना संस्मरणों वागोले छे, कारण के विकल्प नंबर एक, नाई का पीर आवी छे, विकल्प नंबर बे, नाई का ना लग्ण थाई रहा छे, विकल्प नंबर त्रण, नाई का पती ने मड़े छे, आगड़ वाद करिये, तो प्रश्ण नंबर त्रण, जुनू पीर गर एक आव्या, एक स्मृतिक आव्या छे विकल्प नंबर एक, कारण के एमा बे सक्खियो ना जीवन नी वात चे विकल्प नंबर बे, दामपत्य जीवन नी सहपंथनु आलेखन अहिया करवा मावी चे विकल्प नंबर त्रण, आक आव्वेमा नाईकानी बारपन नीस मुरुतियनु आलेखन चे हवे आपने समग्र कवीता नो भाश्या की ये सामगडी नो अभ्यास करीशू जुनूपी एरगर ए एक सोनेट काव्या छे कवी ये पोतानी भातने चवद पंक्तीना एक निश्चित माडखामा काव्य मैता थी रजु करवानी होई छे एक लेके एवो कवीता माँ कवी नी अभीव्यक्ती सामर्थेनी कसोटी पंथाई जती होई जे गुजराती कवीता माँ सवप्रथम सोनेट काव्यानी रचना बर्वंतराय करठा कोरेज करी जे आ काव्ये माँ तेमना एकले के आपनार्थेनो परिचे पंथाए जे ओछा शब्दों मां गणों कही देवानी शक्ती कवी नी वाणी मां जोवा मड़े छे। आ काव्य मां लागवनों परीचे काव्य मां अनेक स्थरे जोवा मड़े छे। माडी मीठी स्मीत मदूर ने भव्य मूर्ती पिता जी आ एकजलिटी मों मातापिता बंदेनू आबे हूब वर्णन थाय। मातापिता अने दादी तेमज नाना भांडू ओने परीवार हतो तेनी जान आपने एया थाय जाय छे। काव्य मां अंत्यानू प्रास अलंकार प्रव्यू जाय जे। पंग्ती ना अंते आवती सोबतियों परियों एम बे प्रास मेडिव्या छे। तो अग्यार्मी अने बार्मी पंग्ती मां कले जे सहे जे जेवा शब्द प्रव्यूप थाया छे। अई यहां आगणवाद करिये तो मंदा करांता चंद मां भावनी सगंता नी अनुभूती कवी ये सुन्दर रिते आपनने करावी जे काव्वेनी सरर अने लैवाही पदावली मां तरपदा शब्दों नो प्रयुक बन थायो छे आगणवाद करिये तो केट्टूक पुंद्रावलोक अन्द्वारा पंतमारी प्रगती चकाशी शकाशरें सव प्रथम प्रश्ण नंबर एक काव्वे नाईकाना पीयर गणमा कौन रहतो हतो प्रश्ण नंबर बे नाईकाना बारपणना संस्मरणो के वाहता प्रश्ण नंबर त्रण नाईकाने परी हवे केवी लागे चे प्रश्ण नंबर चार नाईकाने तेनी जिन्गीना कया समयनो संस्मरणो गेडी वळे चे प्रश्ण नंबर पाँच खाटे बेसीने नाईका कोनी गती जाने चे आ थही तमारी कसोटी नीवाद, हवे केटिक लेखन प्रवुती माटे नीवाद करिये तो आक आव्वेमा सासरे थी पियर आवेली मुगदाना भुतकार्न संस्मरणों नू आलेखन धयुझे तमारा जीवनमा पण आवा गणा संस्मरणों हशे, तमे पण आवी अनुबुती करी हशे, आवा संस्मरणों ने वागोडी ने याद करी ने तेने पध्यमा उतारवानों प्रहत्न तमारी करवानों छे हवे आपने विशेश अध्यननी वाद करिये, विशेश अध्यनमा सव प्रथम आपने आ कावेना कवी नो परीचे मेड़ी विशू, आ कावेना कवी बरवंत राय कल्यान राय ठाकोर्णों जन्म अडार्सो अग्नों सित्तेर मा बरुच मा थायो हतो, तेमनी मातानू नाम जमन बेन हातूं, कॉलेज नो शिक्षान एक वर्ष भावनगर मा, एक वर्ष भुंबई नी इलफिंस्टन कॉलेज मा अने बे वर्ष पुने नी निक्कन कॉलेज मा लईने इत्यास अने अर्थ शास्त्र विशेश साथे भी ये थाया, त्यार पछी एक कॉलेज मा एमेनो अभ्यास करेऊ, इत्यासना अध्यापक तरीके पुने, कराची, अजमेर, राजकोट अने वर्ष भुदुरानी कॉलेज मा अध्यापन कारिया करी हतूं, ओग्री सोने चौविश मा बर्वंत्राय ठाकोर निवरुत्त थाया, बर्वंत्राय ठाकोर खुब उन्ची याँ तेमनों कवी नाम सेहिनी हतु, बनकार मा अंतीम शब्द सेहिनी चे, इश्विशन उगणी सो माँ, इस्विशन उगणी सो सुधी प्रकाशित काव्वय माँ तेमने सेहिनी नामनों एक कवी नाम तरीके उप्यूप करे हतूं, अगण वाद करिए तो तेवों कही खुद कल्मी इतर नज लखवू आ तेमनी कांतनी ललित को मल पदावलेनु आकर्षन अनुभवनार बक ठाकोरे जे महरी प्रकुरूती मुल्थीज एवी नो स्विकार करेव अने स्वक्य बुद्धी थी लखवानु शरू करियो हतु तो विद्यार्थी मित्रों आ हती जुन पीरगर काव्या अने तेना कवी बर्वंत्राय का ठाकोर निवात। हवे फड़ी मरीशू आपने नवा इकम साथे आवजू।